शेर ने चुकाया एहसान एक गुलाम व्यक्ति था उसका मालिक बहुत ही निर्दई था इसलिए गुलाम जंगल में भाग गया वहां उसने एक शेर देखा शेर को दर्द हो रहा था उसकी पंजे में एक कांटा फसा हुआ था गुलाम व्यक्ति शेर के पास गया और उसका कांटा निकाल लिया अब शेर का दर्द कम हो गया एक दिन गुलाम को उसके मालिक ने पकड़ लिया उसका मालिक उसे भूखे शेर का सामना करने का आदेश देता है गुलाम समझ चुका था कि उसकी मृत्यू निश्चित है लेकिन क्या अश्चर हुआ जब शेर दहारता हुआ आया लेकिन उसने गुलाम को नहीं बलकि उसके मालिक को मार डाला ये वही शेर था जिसकी गुलाम ने जान बचाई थी तो बच्चो इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हम जिसके साथ अच्छा वहवार करेंगे वे भी हमारे साथ अच्छा ही वहवार करेगा अगर हम किसी के साथ बुरा वेहवार करते हैं तो वे हमारे साथ बुरा ही वेहवार करेगा